हालो एविवन, स्वागत है आपका अपलिकाव वर्ल्ट में तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं जेंडर स्कूल और सोसाइटी जो की एक पेपर है हमारे बीएड में जब हम HNB गड़वाल उनिवरसिटी से बीएड करते हैं किसी भी उनिवरसिटी से बीएड करते हैं तो ये वाला पेपर हमें जरूर देखने को मिलता है किसी ने किसी सेमिस्टर में और ये जो पेपर है इसका नाम है जेंडर स्कूल और सोसाइटी तो जेंडर स्कूल और सोसाइटी की फर्स यूनिट में काफी टॉपिक हम अलएडी कवर कर चुके हैं अगर आपको वो वीडियोज भी देखना चाहते हैं तो वो आपको मिल जाएंगी वीडियोज अलएडी प्लेइलिस्ट बनी हुई है प्लेइलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा फिलाल हम लोग फर्स यूनिट के ही एक नए टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं विच इस जेंडर रोल्स इन सुसाइटी यानि की जेंडर का जो रोल है वो क्या है सुसाइटी में और डिफरेंट एस्पेक्ट है इस टॉपिक की भी जैसे की फैमिली में क्या जेंडर रोल्स है और कास्ट में क्या जेंडर रोल्स है रिलिजिन्स में क्या है मास मीडिया में क्या है लो एंड स्टेट में क्या है डिफरेंट टॉपिक्स हैं तो हम इसको छोटे-छोटे parts में cover करेंगे आज के इस part में हम लोग देखेंगे कि cast और family में gender roles क्या है क्योंकि हम एक lecture में इसको cover नहीं कर सकते because ये एक बड़ा topic है तो आज हम इसका part 1 पढ़ने वाले हैं जिसमें हम family और cast में क्या role होता है gender का वो देखेंगे तो चलिए शुरू करते हम सबसे पहले समझते हैं family में क्या role होता है बहुत सारी चीज़े है ये एक ऐसा topic है जिसमें आप अपने thoughts भी डाल सकते हैं जो आपको जानकारी है समाज के बारे में जो चीज़े आप जानते हैं ये common चीज़े हैं बस उसको आपको एक सही language में पिरोना है तो अगर हम start करते हैं कि family में क्या role होता है gender का तो simple सी बात है कि चाहे कोई भी religion का व्यक्ती हो किसी भी country में रहता हो किसी भी locality में रहता हो उसके कोई भी हालात हो फिर भी जो उसकी family होती है या कोई भी एक particular family होती है चाहे वो कहीं से भी belong करती हो हर एक family का अपना एक structure होता है अपने rules होते हैं और हर एक family member के लिए कुछ roles होते हैं प्ले करने के लिए एक family में family जो होती है बहुत specific होती है person के gender को भी लेकर मतलब males और females के अपने-पने rules होते हैं हो सकता है कि वो जब हम जगय बदलते हैं या हम समाज बदलते हैं जब समाज बदलते हैं तो उसमें थोड़े बहुत रोल्स इधर-उदर हो जाते हैं बट हर एक gender के लिए एक अलग role है males के लिए अलग role है हर जगे और फैमिली में इस तरीके से बनाया गया है सिस्टम के और समाज में भी कि हर एक जंडर को अपने according बिहेव करना है जैसा society expect करती है जैसा society समझती है कि इस जंडर के person को बिहेव करना चाहिए हम वैसा ही बिहेव करें और हम वैसा ही बिहेव करते हैं अगर कोई person वैसा behave नहीं करता है तो उसको एक stigma की तरह देखा जाता है एक समाज में अलग व्यक्ति की तरह देखा जाता है जैसे हम इसका एक उधारन ले सकते हैं जैसे कि लड़कियों से expect किया जाता है कि वो suit पहने, skirt पहने, बाल लंबे रखें, आवास को नीची रखें थोड़े सी submissive type की हो, kind हो, सीधी हो एक expectation है society की लड़कियों को लेकर उस तरीके से लड़कों को लेकर भी expectations है तो अगर कोई अपने role को reverse करता है for example, अगर किसी लड़के को लड़कियों की तरह रहना पसंद है कुछ चीजों में तो society तो कहेगी कि यह सही नहीं है या इसके अंदर कुछ कमी है या इसको ठीक होना चाहिए तो इसको एक कमी की तरह देखा जाएगा, है ना तो इसलिए यह कहने वाली बात है कि family में या society में एक way decide किया गया है कि किसी भी person को किस तरीके से रहना चाहिए किस gender के लोगों किस तरीके से behave करना चाहिए family members यह sure करते हैं कि चाहे बच्चा कितना भी छोटा हो उसको पता होना चाहिए यह लड़का है या लड़की है या नहीं भी वह बताते हैं तो उनके actions के थूरू बच्चे को पता लग जाता है यहां तक कि एक छोटा डेड़ दो साल का बच्चा होता है उसको भी पता होता है कि वह लड़का है या लड़की है तो रीजन क्या है क्योंकि family members अपनी काम से या अपने way of behaving से या directly उस बच्चे को यह एहसास दिला देते हैं कि वह male है या female है ठीक है इवन जो toys होते हैं जो खिलोने होते हैं वह भी बच्चों के लिए अलग अलग होते हैं जैसे कि लड़कों के पास आपको cars truck इस तरीके की चीज़े मिलेंगी जबकि लड़कियों पास आपको dolls या kitchen set मिलेगा तो ऐसा तो नहीं है कि लड़कियों ने उसको चूज कि उनको तो पता भी नहीं था कि वह लड़की हैं बट हमने उनको as a family as a society ऐसा बताया कि आपको इस तरीके से भीएव करना आपके खिलोने भी इस तरीके से होने चीज़े हैं दूसरी बात और लड़कों को देखकर या लड़के और लड़कों को देखकर सीखते हैं कि हमें कै इसे रहना है society में हमें कार ही पसंद करनी है हमें डॉल्स पसंद नहीं आ सकती है as a boy है ना तो दूसरे बच्चों को देखके भी हम सीखते हैं हमें बताया भी जाता है है इसके बाद अगर हम कपडों की बात करें बात करें बैठने की बेहेव करने की बात करें तो यह भी लड़को को एसे अजीब तरीके से बैठना ओलतेना है उनको चलना चलना कर सकते हैं लड़के किसी बी तरीके से बैठ सकते हैं जो उनका मन되는 है निए देचा यह परहली ने वहीं बहुतति बात करें लड़कों की सब्सक्राइब एक बहुत लड़कों को अलग तरीके से अब ऐसा नहीं है बहुत सारी लड़कों की तरह बिड्रेस अब करते हैं अगर कोई लड़की लड़कों की तरह कपड़े पहनते तो उसको सुसाइटे में फिर भी थोड़ा बहुत ओके माना जाता है बट कोई लड़का अगर लड़कों की तरह कपड़े पहने तो इमाजीन ही नहीं की जा सकते है यह चीज तो क्योंकि हम लोग भी अगर किसी लड़के को एक लड़की की तरह ड्रेस अफ होते हैं देखेंगे तो हम भी शायद उसको अबनॉर्मल मानेंगे हम लोग इतने पढ परेंट या कुरता पजामा या कुरता दूती इसी तरीके कपड़े करेंगे जो मेल्स के लिए पर्मेटेड हैं अकॉर्डिंग डू दी फामली अंदी सुसाइटी जैसे लड़किया है उनको चाहे बहले ही वह भाहर काम करते हो तो हमेशा हमारे पेरेंट्स में बोलते हैं अगर आप घर के काम सीखना चाहते हैं just for your own benefit कि अगर आप अकेले जाके बहार रहते हो तो अपना खाना खुद बना सके अपनी लॉंडरी खुद कर सके तो इसके लिए आप सीखना चाहते है तो आपके ऊपर कोई प्रेशराइज नहीं है कोई बर्डन नहीं है बट लड़ आपको बुरा चाते हैं कि आप ऐसे घर पे नहीं बैट सकते हैं आपको भार की चीज़ों की नौलेज होना चाहिए तक बहुत कम होता है यह उनको नोकरी करते ही है क्योंकि उनको लगता कि सूसाइटी क्या कहएगी है और ऐसा बोलते हैं कि फीमेल्स को एज़स्टंग होन चाहिए, family members भी इस चीज़ को लेकि conscious होते हैं कि females जो है safe रहे, safety हो females की और ये responsibility males को दी जाते हैं तो इस तरह के कुछ family और gender से related है कुछ चीज़े थी, अब हम बात करेंगे cast और gender roles का क्या relation है, क्या क्या चीज़े हैं बहुत सारी चीज़े हैं, इसमें भी बहुत सारी पढ़ते हैं, बट हम हर एक चीज़ के बारे में बात नहीं कर सकते हैं विकाज ये topic बहुत पाइड है, तो कुछ ऐसे important और male में चीज़ों को मैंने इसमें include किया है आप बात करते हैं, जैसे कि जितनी भी communities हैं, कोई भी caste हो, कोई भी community हो ऐसा देखा गया है कि वहाँ पर male ही dominate करते हैं और male को ये privilege है कि they dominate over women हर तरीके से, हर sphere of light में, जै कोई भी community हो कुछ communities, बहुत ही rare communities को छोड़ दिया जाए तो जैसे कि ऐसा मानते हैं कि हमारे South India में कुछ ऐसी communities हैं जो हाँ पर की females शादी के बाद घर छोड़ कर नहीं जाती है बलकि males अपना घर छोड़ कर females की family में add होते हैं और वहाँ की society है, वो female dominating society बट वो एक exception है, बहुत बड़ा exception है जाद अतर cases में लगबख सभी cases में males ही dominate करते हैं families को, society को और यहीं से शुरू होता है women को subordinate करने का काम subordinate का मतलब भी है women को नीचा दिखाने का काम men's से कम समझने का काम और ऐसा दिखाने का काम कि women's छोटी है, कम है और उनको men's control करेंगे तो subordination of women यहीं से start होता है ठीक है, और यहीं से फिर सारे world में फैलता है तो यह जो subordination है, इसको culturally construct किया गया पहले हमारे culture में ऐसी practices लाई गई जिसे की women's को male से कम समझा जा सके सिर्फ हमें अपने culture की बात नी करें Indian culture की, पूरे world की बात करें इस तरीके से चीजों को construct किया गया और वो construct भी आदमियों नहीं किया men नहीं किया ताकि female को अपने से कम दिखा सके तो culturally इस चीजों को construct किया गया materially और ideological लेवल पर इसको reinforce किया गया यानि कि लागू करवाया गया ठीक है अगर हम caste की बात करते हैं कास्ट क्या है कास्ट ग्रूप्स है एक वेल डिफाइन ग्रूप है कास्ट जहां पर सभी लोग एक सर्टेन लाइफस्टाइल को फॉलो करते हैं ठीक है और यह जो कास्ट का ग्रूप है इसकी membership अपने आप नहीं मिलती यह बर्त से होती है और कोई तरीका नहीं है इसमें इंटर करने का जैसे फर इजैंपल अगर कोई ब्रहमिन है तो अब ब्रहमिन बनने का कोई तरीका नहीं है आप ब्रहमिन तभी हो सकते है जब आप बाइबर्थ ब्रहमिन हो है तो caste एक ऐसा group है जिसमें आप by birth ही आ सकते हैं और कोई इसका तरीका नहीं है हर एक caste का अपना कोई traditional occupation होता है हर एक caste अपना कुछ काम करते हैं जैसे कोई अगर ब्रामन है तो उसका काम होता है पूजा पाड़ करना या भक्ती करना यह सब चीजे और अगर कोई शत्री यह है तो उसका काम होता है कि लड़ना युद्ध करना हाला कि अब के जमाने में तो शत्रीयों के लिए यह वाली काम नहीं है बढ़ हाँ पहले की बात अगर मैं करें हो जैसे कोई कुमार है तो आज भी वो बरतन का काम करते हैं तो उनका मतलब ट्रेडिशनल लोग उपेशन नहीं है अधरवाइस काम तो सब लोग सभी करी ही रहे हैं और दूसरी बात है कि कास्ट जो होती है वो एंडोगैमी प्राक्टिस करते हैं एंडोगैमी का मतलब है सेम कास्ट में शादी करना ठीक है वो स्ट्रिक्ली चाहते हैं कि हमारी कास्ट की लड़की की शादी हमारे कास्ट के लड़के से ही हो किसी और से ना हो और इसलिए हमारे पेरेंट्स भी बहुत स्ट्रिक्ट होता है इंटर कास्ट मैरिज को लेकर इंटर इलिजन तो बहुत दूर की बात है तो यही है कि caste के अंदर ही reproduction होने चाहिए यहीं कास्ट के अंदर ही marriage होनी चाहिए इस इस इन्डोगेमि ठीक है और एंडोगेमि को एक tool माना जाता है caste को continue करने के लिए gender subordination को बनाये रखने के लिए मतलब कि caste को जो भी हमारी continue रहे और अगर कोई ब्राम्मेन ही रहे किसी और कास्ट का mixture ना हो और women's को भी एक उसी level पर बनाए रखना men's से नीचे उसके लिए भी जरूरी है फिर एगर किसी थोड़े नीचे कास्ट के लड़के ने किसी ऊची कास्ट की लड़की से शादी की तो फिर वो दब के नहीं रहेगी उससे तो वो subordination भी खतम होता है है ना तो यह सब चीज़े maintain करने के लिए और कास्ट की purity को maintain करने के लिए भी endo gaming भज़र जरूरी यानि same caste में marriages रहना होना बहुत important है ठीक है और यह जो rule of marriage है इसी से ही जो caste है वो continue होती है और purity जो है caste की बनी रहती है और इसको safeguard करने के लिए पहले women's को safeguard किया जाता है उनके movement को कह जाता है कहीं ऐसा तो नहीं कि यह जो हमारी caste की women है यह किसी और caste के person से किसी और caste के male से शादी कर ले इस बात का पूरा ध्यान रखा जाता है because ऐसा माना जाता है कि women's are the gateways women's ही वो रास्ता है जिसके थुरू कोई भी किसी caste system में एंटर कर सकता है जैसे कि अगर कोई female किसी upper caste के male से शादी करती है तो फिर उस female का एक तरीकी से माना जाता है कि फाइदा है क्योंकि उस वो अपर कास्ट में एंटर कर गई अगर कोई female किसी lower caste male से शादी करती है तो फिर वो जो lower caste male है उसको एक gateway मिल गया वो अपर कास्ट में आने का है ना तो women's को एक gateway में माना जाता है एक caste system में एंटर करने का तो इसलिए कास्ट की purity को शौर करने के लिए देखा जाता है कि women's अपनी कास्ट में ही शादी करें आप जिसी की कास्ट ब्लड जो होता है उसको bilateral माना जाता है या हमेशा वो bilateral होता है मतलब कि जो एक person है उसको दोनों तरह से दोनों पेरेंट्स की qualities मिलती है ना तो दोनों पेरेंट्स सेम कास्ट के होंगे तो कास्ट की जो purity है वो बनी रहेगा अगर अलग-अलग कास्ट के होंगे तो वो जो कास्ट ब्लड है वो mix हो जाएगा तो वो जो person है जो नए individual है जो उनका बच्चा है वो भी एक mixture होगा जो की accept नहीं किया जाता है आज तक भी ठीक है और अगर यहाँ पर यह बात चली रही है तो अनुलोमा और प्रतिलोमा के बारे में भी में बात करनी से यह एक concept है बहुत जो पुराने समय से चला आ रहा है अनुलोमा प्रतिलोमा का क्या मतलब है इसका मतलब ही है कि जैसे अगर कोई लड़का है जो की upper caste का है अगर वो एक lower caste की लड़की से शादी करता है तो उसको society अप्रूफ कर देती है कास्ट भी अप्रूफ कर देती है इसको कहा जाता है अनुलोमा क्योंका मानना है कि शादी करके लड़के के घर में आ रही है तो उसका तो कुल जो है सुधर गया उसका कुल सुधर गया तो अब इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है इसको कहते है अनुलोमा जबकि आगर कोई उपर कास्ट की विमन जो है किसी lower caste के मेल से शादी करती है तो उसका डिमोशन म कि नहीं विमन का डिमोशन हो रहा है उसका कुल जो है नीचा हो रहा है और इस वज़े से जो बच्चे होंगे वो भी सही नहीं होंगे उनमें कमिया होंगी और इसलिए ऐसे बच्चों को जहां पर फीमेल कास्ट में उपर हैं और मेल कास्ट में नीचे हैं ऐसे बच्चों क बहुत इस चीज को माना जाता है कि अगर कोई आपर कास्ट की विमेन किसी लोवर कास्ट के मेल से शादी करते हैं तो उसको बिलकूल भी अच्छा नहीं माना जाता है आज भी ठीक है इसके बात पेट्रियाकी भी एक चीज है जो कि इस चीज में रोल प्ले करते हैं मतलब पि इसको कहते है पितर सदायर पेट्रियाकी तो पेट्रियाकी जो है वह भी इस चीज में कहींना कई करते हैं इसी वजह से जो में होते हैं ज्याधा पावर इंजुआई करते हैं जबकि विमेंज जो हैं थोड़ी सी लोवर पोजिशन पर देखने को मिलती है ठीक है और बहुत सारी विमेंज जादतर वुमेंज इस चीज को accept भी कर लेती है और सासात में एक बात हो रहाएं कि विमेंज को किसी भी community का honor मानना जाता है उनके साथ कुछ भी गलत होना है उनको कुछ गलत बोना अपना अपमान मानना जाता है ठीक है और इसी dominance की वजए से इसी patriarchal practices की वजए से विमेंज जो है अब इस चीज पर बात भी क जो कि हमें इसमें टच करनी चीज टॉपिक में जैसे कि जो विमेन है उसके शादी करना न करना कास्ट के स्टेटस से जोड़ा जाता है कि जितनी जादा हायर रैंक होगे किसी कास्ट की उतना जादा विमेन को और भी अच्छा और आइडियल होना चाहिए देखे यह जो जो जो आपको बताने जा रही हूँ यह उस राइटर का व्यूँ है जो उसने एक एक्जाम्पल लेके समझाया अदरवाइस मैं और भी एक्जाम्पल आपको इसमें रूँगी जैसे इहां पर एक एक्जाम्पल दिया हो है ब्रहमन का जो ब्रहमन ब्राइड वो वर्जिन ह होनी चाहिए ठीक है और अगर विडो भी है वो तो दुबारा शादी नहीं कर सकती उनको वैसे जीवन बताना होगा या जो भी सर्टिन रूल्स है विद्वा को फॉलो करने चाहिए किसी शुब काम में नहीं जाना है वो सब चीज उसको निभानी होगी चाहिए फिर वो ज जिन्दगी जीनियों की जो एक विडो जीती है है ना तो इस तरीके से है तो मतलब जितनी जादा हाइर कास्टों को इतना जादा इन चीजों को बहुती माना जाएगा अब जैसे कि अगर कोई बड़ी कास्ट की विमन है तो वो अपने हस्बेंड को लेके फेटफुल रहे जबकि अगर कोई स्वीपर की राइड है तो वो अगर वर्जी नहीं भी एक्स्ट्रमाइटल अफैर भी उसका है तो उसको टॉलरेट किया जा सकता है और विडो और डाइवोस्ट की दुबारा शादी भी हो सकते है बट अपर कास्ट पर ऐसा नहीं होता है मतलब यह राइ को बहुत ही निचले दर्जे से देखा जाता है कोशिशी की जाते हैं कि विमेंस हमेशा कवर रहें ताकि उनको कोई और पर पुरुष ना देखे ठीक है कोशिशी की जाती कि उनकी जो एजूकेशन है वो इतनी जादा ना हो वो लड़किया जादा काम ना करें कि फिर इसस सारी चीज़े होते तो डिफरेंट कास्थ में डिफरेंट डिफरेंन डिलीचन में कपी इसे प्रैक्टर विमेंस को बहुग जो उनको बहुत ही झांड करना पडता है कर इसलिए क्योंकि वो लभर कास से बिलॉंग करते हैं उनको कुछ नहीं समझा जाता है उसके सांथ कु को संद्धान भी नहीं लिए अंके साथ बहुत चीज़ गलत होती है वह प्लेस वे उनका exploitation होता है यह नहीं कि sexually exploitation होगा वैसे भी पैसे के basis बहुत सब चीज़ के basis भी exploitation होता है लोग क्लास विमन और मैन उसमिलता तो वो सब क्या है कि तो इस तरीके से ऑरते से हैं पर मिद्वाइटी मर्डिन करना पढ़ता एक डेट को करना पढ़ता है यह तो यह सब सब्सक्राइब करने बात फैंड उनसे काम करने पड़ते जो यहाद ऊए हम ना चाहें है कि यह सब्सक्राइब करने कि ऊदक कारां अगर्म कास्ट वे स्टेश में द्युलन का में बाकि अगर आपके कुछ questions है तो आप comment section में पूछ सकते हैं कोई suggestion है तो आप बिल्कुर comment section में जरूर बताईएगा आज के लिए सर्फ इतन है